Hello everyone, welcome back to commerce point. मैंने environment audit पर एक वीडियो डाली थी जो कि आप लोगों ने बहुत पसंद की, बट मुझे लगा कि उस वीडियो में एक पार्ट जो है वो रह गया। वो ये पार्ट था कि हमने प्रैक्टिकल एस्पेक्ट को नहीं डिस्कस किया। इंडिया में environment audit कैसे होता है, ना ही हमने किसी कंपनी की एनुअल रिपोर्ट देखी जहाँ पर environment audit से रिलेटेड इंफॉर्मेशन हो, ठीक है। तो मैंने सोचा कि एक वीडियो बनाते हैं जिसमें सारा प्रैक्टिकल एस्पेक्ट हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे major areas of environment audit, किन किन चीज़ों से रिलेटेड environment audit किया जाता है, और एक हम इसका प्रैक्टिकल example लेंगे, ठीक है। इन्फोसिस एक कंपनी मैंने उठाई है जिसके जो एनुअल रिपोर्ट है 2019-20 की, उसमें आपको मैं बताऊंगी कि environment audit से रिलेटेड इंफॉर्मेशन उन्होंने कैसे प्रोवाइड की है, राइट। तो जल्दी से हम स्टार्ट करते हैं environment audit. सबसे पहले इसका एक बेसिक मीनिंग डिस्कस करेंगे। Environment audit दो टर्म्स हैं। इन्वायरमेंट मीन्स हमारी सराउंडिंग्स, राइट। इसमें हमारे पास आ जाएगा वाटर पोल्यूशन को कंट्रोल करना, एयर पोल्यूशन को कंट्रोल करना, animal welfare, wild life protection, ये सारी चीज़ें आ जाएंगी, राइट। किसी भी कंट्री के लिए, चाहे वो डेवलप्ड कंट्री है, डेवलपिंग है, अंडर डेवलप है, इन्वायरमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है। आपकी कंट्री में आ, बहुत अच्छी बात है अगर इंडस्ट्रीज डेवलप हो रही हैं, बट वो डेवलपमेंट जो है वो सस्टेनेबल डेवलपमेंट होनी चाहिए। मतलब कि जो फ्यूचर जनरेशन है आपने उनको नुकसान नहीं पहुंचाना, ठीक है। ये नहीं कि आपने इन्वायरमेंट इतनी पोल्यूटेड कर दी है कि अब पानी जो है वो हमारी आने वाली जनरेशन के लिए बचेगा ही नहीं, ठीक है। तो वो चीज़ें नहीं होनी चाहिए। ये है सारा कुछ इन्वायरमेंट, राइट। हमने इन्वायरमेंट के बारे में सोचना है। सेकेंड वर्ड है ऑडिट। ऑडिट का मतलब होता है चेकिंग करना, और सारा कुछ चेक करके हमने एक रिपोर्ट बना देनी है जो कि इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करेगी कि ये कंपनी ये सारी चीज़ें कर रही हैं, ठीक है। उसके बाद कोई भी स्टेक होल्डर, चाहे गवर्नमेंट है चाहे इन्वेस्टर्स हैं, वो ऑडिट रिपोर्ट को देख सकते हैं, एनुअल रिपोर्ट को देख सकते हैं। वहाँ से इंफॉर्मेशन उनको मिल जाएगी कि कंपनी इस चीज़ के लिए ये सारे काम कर रही है। उसके बाद मर्जी रहेगी इन्वेस्टर की कि इन्वेस्टर उस कंपनी में इन्वेस्ट करना चाहता है कि नहीं करना चाहता, राइट। इसका मतलब कि environment audit बहुत ही इम्पॉर्टेंट है।
अब इसका एक बेसिक मतलब समझते हैं। An environment audit is the type of evaluation intended to identify environmental compliance and management system implementation. तो environment audit किसी भी कंपनी में एक ऐसा सिस्टम रहेगा जिसमें हम ये चेक करेंगे कि कंपनी एनवायरनमेंट से रिलेटेड क्या-क्या चीज़ें कर रही हैं, कंपनी की कौन-कौन सी एक्टिविटीज़ एनवायरनमेंट को नुकसान पहुंचा सकती है और फ्यूचर में कंपनी को क्या करना चाहिए। ठीक है, ये सारी चीज़ें एक रिपोर्ट में लिख दी जाएगी और वो रिपोर्ट कब बनेगी, जब एक हम प्रोसीजर फॉलो करेंगे जिसको एनवायरनमेंट ऑडिट कहते हैं, राइट। सो environment audit के स्कोप के अंदर आता है एनालाइज करना एनवायरनमेंट से रिलेटेड एक्टिविटीज़ को। Environment audit India में मैंडेटरी है और इन द ईयर 1992 में इसको मैंडेटरी बना दिया गया था। ठीक है, सिर्फ गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स ही नहीं, सिर्फ गवर्नमेंट ही नहीं करती, इवन प्राइवेट कंपनीज भी, अ, Environment Audit को परफॉर्म करती हैं। अगर मैं गवर्नमेंट की बात करूँ तो controller and auditor general of India एक ऐसी अथॉरिटी है जिसको हम सुप्रीम ऑडिटिंग अथॉरिटी कहते हैं। ऑडिटिंग से रिलेटेड नॉर्म्स रेगुलेशंस यही फ्रेम करती है। ठीक है, अब मैं इंडिया के रेफरेंस से अगर बात करूँ ना तो देखो गवर्नमेंट ने कुछ, अ, Environment Audit किए, जैसे कि गंगा, अ, एक्शन प्लान लिया गया इन द ईयर 2004, ये चेक करने के लिए कि गंगा जो है वो कितनी पोल्यूटेड है, यमुना, अ, से रिलेटेड यमुना में कितना, अ, पोल्यूशन है, इसको चेक करने के लिए 2004 में जो है वो एक्शन लिया गया। थर्मल पावर स्टेशंस, उसमें Environment Audit कंडक्ट करवाया गया। ट्रांसपोर्टेशन डिपार्टमेंट से रिलेटेड भी बहुत सारे ऑडिट जो है कंडक्ट करवाए गए। ठीक है, बेसिक पर्पस ये रहता है ये असेस करना, ये चेकिंग करना कि इन्वायरमेंट हमारी एक्टिविटी से कितनी पोल्यूट हो रही है और इसको प्रोटेक्ट करने के लिए हम क्या कर सकते हैं। Environment audit can provide valuable information to help a company to meet the agreed standard of environment performance. हर एक कंपनी को पर्टिकुलर स्टैंडर्ड्स फॉलो करने हैं और Environment Audit ये बताएगा कि क्या आप उन स्टैंडर्ड्स को फॉलो कर रहे हैं कि नहीं कर रहे।
अगर नहीं कर रहे तो आपको फ्यूचर में क्या-क्या करना चाहिए, ठीक है। ऑब्वियसली अगर आप गवर्नमेंट की किसी पॉलिसी को नहीं मानेंगे तो गवर्नमेंट आपके ऊपर पेनाल्टीज लगा देगा, आपको पेनलाइज करेगा, आपके ऊपर जो है हैवी टैक्सेस लगा दिए जाएंगे। तो आप उन सब चीज़ों से अगर अपनी कंपनी को प्रोटेक्ट करना चाहते हैं तो आप चेक कीजिए कि क्या आप इन्वायरमेंट नॉर्म्स को फॉलो कर रहे हैं, और कैसे चेक कर सकते हैं, you can check it with the help of environment audit. अब सबसे पहले आ जाता है कि ठीक है, मेरी कोई कंपनी है, मुझे environment audit करना है, पर मैं क्या चेक करूंगी? मैं चेक करूंगी रेगुलरिटी कंप्लायंस, मीन्स कि जो इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन से रिलेटेड नॉर्म्स बने हुए हैं, जो गाइडलाइंस है, क्या मैं उनको फॉलो कर रही हूँ, ये चेक कर सकती हूँ। मेरी कंपनी में जो वाटर प्रोवाइड किया जाता है एम्प्लॉयज़ को, उसकी क्वालिटी कैसी है, तो ड्रिंकिंग वाटर क्वालिटी उसको असेस कर सकती हूँ। Secondly, thirdly sorry third point है that is the green products. So green product का मतलब ये है कि मैं जो मैन्युफैक्चर कर रही हूँ क्या वो इन्वायरमेंट फ्रेंडली है। जैसे कि आपने देखा होगा कि आजकल कंपनीज जो हैं वो पेपर बैग में रैप करके प्रोडक्ट्स प्रोवाइड करती हैं। क्यों? क्योंकि वो इन्वायरमेंट फ्रेंडली पैकेजिंग करना चाहती है, ग्रीन पैकेजिंग प्रोवाइड करना चाहती है। तो अगर मैं कुछ ऐसा कर रही हूँ तो मैं अपनी एनुअल रिपोर्ट में इस चीज़ को साथ में अटैच कर दूंगी, उसमें लिखूंगी, ठीक है। उसके बाद है एनर्जी। एनर्जी ऑडिट में हमें बताया जाएगा कि जो हमारी बिल्डिंग है, मैं ये प्रोवाइड करूंगी इंफॉर्मेशन कि जो मेरी बिल्डिंग है उसमें एनर्जी को सेव करने के लिए मैं क्या स्टेप्स ले रही हूँ, वाटर कंजप्शन कितनी है, एनर्जी कंजप्शन कितनी है, ग्रीन हाउस गैसेस को रिड्यूस करने के लिए मैं क्या कर रही हूँ, अपने पैसे को इन सब चीज़ों से बचाने के लिए, मीन्स नेगेटिव साइड से बचाने के लिए मैं क्या-क्या एक्टिविटीज़ कर रही हूँ, ये मैं एनर्जी ऑडिट में इंफॉर्म करूँगी। Then best practices. Best practices means कि इन्वायरमेंट को प्रोटेक्ट करने के लिए मेरी ऑर्गेनाइजेशन क्या अच्छी चीज़ कर रही है। मैं आपको एग्जांपल्स बताऊंगी, चीज़ें आपको बहुत क्लियर हो जाएंगी। वेस्ट, जो भी वेस्ट मटेरियल है, केमिकल्स है, सब्सटेंसेस हैं, उसको डिस्पोज ऑफ करने के लिए, डिस्कार्ड करने के लिए मैं क्या स्टेप्स ले रही हूँ, ये सारी इंफॉर्मेशन हम environment audit में बताएंगे। अब कुछ एग्जांपल्स लेते हैं, जैसे कि ये पिक्चर देखिए, ये पिक्चर है रिलेटेड टू इको वेंटिलेटर्स। तो मैं अपनी एनुअल रिपोर्ट में ये इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर सकती हूँ, इन्वायरमेंट को प्रोटेक्ट करने के लिए मेरी कंपनी में इको वेंटिलेटर्स यूज़ किए जाते हैं, ठीक है। और मैं आपको पिक्चर्स दिखाती हूँ, जैसे कि ये देखिए, यहाँ पर ना हम यूज़ कर रहे हैं polycarbonate sheets for shed in the factory building for the natural lighting. So natural light आए, नेचुरल लाइट आएगी, हम इलेक्ट्रिसिटी कम कंज्यूम करेंगे, तो वो भी इन्वायरमेंट के लिए एक पॉजिटिव चीज़ हुई, ठीक है। तो मैंने ऐसी शीट्स यूज़ की हैं जिससे नेचुरल लाइट हमारी फैक्ट्री में आएगी, तो डे के टाइम पर इलेक्ट्रिसिटी कंजप्शन हमारी कम हो जाएगी। और मैं क्या बता सकती हूँ, जैसे कि मेरी फैक्ट्री है उसमें मैं सोलर पावर सिस्टम यूज़ कर रही हूँ, तो मेरी सारी की सारी फैक्ट्री जो है सोलर सिस्टम पे चल रही है, इसलिए मेरी इलेक्ट्रिसिटी कंजप्शन भी कम हो रही है, राइट। अब हम, मैंने एक कंपनी जो है ली है, दैट इज़ इन्फोसिस इंडिया, और इसमें हम चेक करेंगे एनुअल रिपोर्ट की कुछ मैं आपको, अ, फ़ोटोज़ लगा दूंगी, अ, स्क्रीनशॉट्स मैंने लिए हैं यहाँ पर, जहाँ पर मैं आपको हाईलाइट करूँगी कि किस तरह से वो अपने एनवायरनमेंट के लिए किए गए कामों को शो करते हैं, ठीक है। सो सी, ये मैंने उठाया है एनवेक्स एट, एनुअल रिपोर्ट के साथ कुछ हम एनवेक्स मीन्स कुछ डॉक्यूमेंट्स अटैच कर देते हैं, जहाँ फिर कह लीजिए एडिशनल इंफॉर्मेशन हम प्रोवाइड करते हैं। तो क्या इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की जा रही है, सबसे पहले देखिए, conservation of energy, research and development related information है इस पूरे पैराग्राफ में। सो रिसोर्सेज को बचाने के लिए, अपने कॉस्ट को रिड्यूस करने के लिए कंपनी क्या-क्या कर रही है, वो सारी चीज़ें देख लिखी हुई है। देखिए, क्लाइमेट न्यूट्रल नाउ, उन्होंने अपना कैंपेन जो है स्टार्ट किया है, रिन्यूएबल एनर्जी से रिलेटेड भी कर रहे हैं। उनकी जो बिल्डिंग्स हैं हैदराबाद में, उन्होंने ट्वेंटी ट्वेंटी में ग्रीन बिल्डिंग्स जो हैं वो इस्टेब्लिश की है, ठीक है। फिर देखिए एनर्जी को सेव करने के लिए वो जो एक्टिविटीज़ कर रहे हैं, ठीक है, वो उन्होंने प्रोवाइड किया है। Controllers and sensors ensure building system operate in auto pilot mode within building, scheduling and energy saving. So energy को सेव करने के लिए उन्होंने कुछ सेंसर्स लगा दिए हैं जो कि हमें रियल टाइम डाटा बताएगा, अलर्ट कर देगा जब भी भी आ, हमारी कंपनी में एनर्जी रिसोर्सेज की ओवर कंजप्शन होगी, राइट।
देन वाटर को मैनेजमेंट करने के लिए भी उन्होंने वो फॉलो कर रहे हैं थ्री आर्स को, थ्री आर की स्ट्रैटेजीज को, that is the reduce, recycle, reuse. So demand side measure and awareness creation, smart metering to track real time water usage. तो कुछ उन्होंने अपनी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर ही ऐसा सिस्टम बना लिया है जो कि इन्वायरमेंट को प्रोटेक्ट करेगा, ठीक है। सो इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन मीन्स हम इन्वायरमेंट के लिए ये सारी चीज़ें कर रहे हैं और ये रिपोर्ट बनाकर एनुअल रिपोर्ट में अटैच कर दीजिए। वाटर मैनेजमेंट के लिए हम क्या कर रहे हैं, देन कार्बन को ऑफसेट करने के लिए क्या-क्या एक्टिविटीज़ की जा रही हैं। सस्टेनेबल डेवलपमेंट एक कंपनी का गोल है जिसको अचीव करने के लिए ग्रीन आईटी कैंपेन कर रहे हैं, एनर्जी एफिशिएंट आईटी इंफ्रास्ट्रक्चर उन्होंने डेवलप किया है। तो इस तरह से एनवायरनमेंट से रिलेटेड जो जो एक्टिविटीज़ कंपनी करेगी वो सारी की सारी इंफॉर्मेशन कंपनी अपनी एनुअल रिपोर्ट में अपने स्टेक होल्डर्स को प्रोवाइड करेगी। आई होप आपको ये वीडियो जो है वो अच्छी लगेगी। अगर अच्छी लगे then don't forget to subscribe commerce point. Bye everyone.